अलो दोस्ते इस्ट्रीजी के आनलाइन में आपका स्वाह करता है जी आधारित यह आए जल संसादन प्रित्वी पर जल संसादन के बारे बारे जी आधारत में प्रति बेक थी वर्सा जल उपलबद के इस अंदर में बिश्व में बारत का इस्तान एकित इस्तान एकित Trinity समा जी आ ही जी आ della ये बदलता भी रहता है यह लीखा है कि जल एक चक्री संसादन है जो प्रित्वी पर प्रारे प्र принцип मातरम उपलब्द संसादन चक्री संसादना कैसे दोस्तो ऐसे है यह समुद्र, यह सूर तो यहां समुद्र से उटकर वास बनकर वर्सा के रूप में यहां गिरता गिरके फिर यहां अधियों के दारा हो तो यह दोस्तो यहां दोस्तो और लीगा आया कि बैस्विक संदर्म में बारत के पास 4% जल है बारत के पास सिर्फ 4% जल है 2.45% भू भाग है यानि कि जमीन है जबकि बारत के जनसंक्या 17.7% है जा विश्व के आउसत जल की तुलना में हमारे देश में प्रतिव्यक थे के पास में हिस्से में केवल 1.45% जल आता है पितवी पर उपलब्द 2.5% ताजा जल है पितवी पर पूरे पितवी पर उपलब्द 2.5% ताजा जल है अथवा या योग पीने योग है इस ताजे जल का लगवक 75% भाग द्रूज जो होते हैं नर्थ इस्ट और नर्थ के छेत्रों में जमा आए यनिकी जमी इमाच्चित परवतों इभम हिमनन्नों के रूप में पाया जाता है यनिकी जमी विबर्फ के गिलेजियर बनी हुए ताजे जल का लगवक शाड़े 22% भाग भाउम जल के रूप में पाया जाता है जो ताजे जल का जिन्ना 2.5% है उसका 100% मान के चलेंगे तो आपको शाड़े 22% भाग भूम के अंदा जल पाया जाता है एवम नदियों जीलों तालापों में बिद्वान रहता है पिद्वी पर उपलब्द संपून जल का लगवक 96.5% भाग लबडी है यनिकी समुद में पाया जाता हुए खारा है जल के रूम में तथा केवल 2.5% आलबडी जल पाया जाता है एक रिपोर्ट के अंदुसार वर्स 2005 तक भारत का एक बड़ा हिस्सा भूबाग जल की कमी से प्रवावित होगा सचाई के छेत तिरफल की दर्ष्ट से भारत का बिस्व में काउन सा हिस्तान है देस का आठमा हिस्सा बाड़ गरस है जो देस का आठमा हिस्सा है वो बाड़ गरस है और च्छटा हिस्सा सुखा गरस है दोस्तों इन सभी के लिए मांसून की प्रकरतिक अधित दाइत है जी आँ दोस्तों कहीं कहीं मानसुन आते हैं तो वर्षा अधिक होती है कहीं कहीं नहीं जैसे कि इसमें भी दिख्याएंगे मौसिन नमग्राम में अधिक वर्षा होती है लिकार के संबत्ति सूची में जल बातिय समिनान के अनुसार अनुशेद 246 और 162 में जल के संधर में केंद्र और राज्यों के दाइत करने दारान करता है अनुशेद 246 के अंतरगत केंद्र सरकार के नी इंतर में गोसित किया गया है और केंद्र सरकार की सूची प्रविष्ट 56 के अंतरगत ही रखा गया है अनुशेद दोस्तों 62 के अंतराश्टी जल विवादों को समलित किया गया है किसी दूसरे देशों के साथ जल विवाद में इसी अनुशेद के तहद रखा जाता है यहां दोस्तों लिका है कि धरातली प्रेश्टी जल संसादन के बारे में पढ़ते हैं यह भारत के कुल प्रेश्टी जल का लगवग दो त्याई भाग देश के ती बड़ी नदियां सिंद नदी गंगा नदी एवं पिरमपुत नदियों में प्रवाई दोता है देश का किनना दो त्याई भाग जिन में से बारत के कुल दरातली जल संसादनों का लगवक 60% जल पाया जाता है नेश्ट की गंगा दुरोणी में उप्योग जल बंडारन की छमता सबसे अधिक है जो उप्योग के लिए जल बंडारन की छमता सबसे अधिक है परंत ब्रह्मपृत नदी दरोणीयों में वार्शिक परवा सर्वदिक होते हुए भी उप्योग जल बंडारन की छमता सबसे कम रहती है लिखा है कि उप्योग योग जल का बंडारन की छमता के इनुशार बेष्ट फून से तापती नदी दरोणी का पहला हिस्ता आता है बंडार में 97% क्या होती है पाई जाते हैं पुनर बरण योग जल संसारन में उत्तर पृदेस सबसे संपनराज जाहें बाव में बहुम बहुमि गत्ध जल संसारन क्यों कि सब से ज़्यादा जल भूमि से यहीं से निकल आता है कि अपने उत्तर विद्देश में कहीं कहीं देखा होगा आपको बाटर लेविन जो होती है साथ फूट होती है पांच फूट होती है या दस फूट होती है कहीं कहीं देखी उत्तर विद्देश में ही 40-50 फूट के आसपास पहुंचाती है या 30 फूट के आसपास यह हैं दोस जल का 89% भाग और बाउम जल में जल का 92% भाग उपयोग किया जाता है। लिखा आउदोगिक छेत्र में दरातली जल का केबल 2% और बाउम जल का 5% भाग ही उपयोग में ला जाता है। पंजाब, हरियाणा, राजिस्तान, तमिलनाट, गुजराद और तपरदेश में भाग जल का उपयोग बड़े पैवाने पर किया जाता है। सुडन के एक विशेशक फालक मारक के अनुसार एक बैग्यानिक है जल वाले फालक मारक के अनुसार जल की कमी तब होती है। जा पितिक बेक्त को प्रती वर्ष एक अजास से सोला सो गन मीटर के बीच में जल उपलब्द नहीं होता है। 21 सदी सहरी करण तता उधोगी करण का यूग है। बातमान समय में भारत में कुल विद्युत का लगवकस 22 प्रत्थ बाहरत जल विद्युत से ही प्राफ्त होता है। भारत में बड़ी 14 बड़ी सामन, 15 सामन और 700 छूटी नदियां पाय जाते हैं। बारत में सबसे ज़ादे नदियां पाई जाती हैं, किसी भी देश से अधिक नदियां बारत में पाई जाती हैं, हर वर्स अवस्तन 1770 मिली मिमीटर वर्सा होती है, और जहां वर्सा जल सनंचन की परंपरा रही है, बारती जन संकिया और घटते जल साधन को देखते हुए, सरकार ने इसी दरेश्ट से बारत सरकार ने जल म्रत मांचित एवं प्रबंदन योजना प्रारम किया है, जलक भ्रंथ मांचित के प्रथम चरण में आठ राज्य, कौन कौन से कनाटक, आनपदे, गुजरात, हर्याणा, पंजाब, राजिस्तन, वत्तमिनाड, वत्तिलंगाना को सामिल किया गया, राज्यों में भूजल की इस्तिती गंभी इस्तित तक पहुँच गई है, इन राज्यों में, जल का सर्वदिक व्योग क्रसी तेता अधोगिक छेत में किया राता, और जल भरंत मांचिन तयार कनने वाला अर्याणा, देश, अर्याणा, देश का पहला राज्य बन चुका आए, आए, इसके अंतरगर बायते जल को रोकना और विन विवस्ताओं, जैसे की अंता सरावा तालाप पुनर भरं, कुवाँ आध के द्वारा भौम जल का संचैन और पुनर भरं सक्त सामिल है, महराष्ट के अंदावा नंगर जिले में रागेण सिद्धिकी का एक छोटा सा गाउं है, जहाँ पूरी भारत में जल संबर, विकास का एक उधारम वाना दाता है नीरू मीरू जो जल आ और आप कारकरम जो आन प्यदेश में शुरू किया गया था और आलम मारी जल संसादन अलवार राजिस्तान के अंतरगर लोगों को सहयोग से बिविन जल सजानत संग्रहर सनचनाएं जैसे कि अंता सरावन तालाप जोहर की खुदाई की गई, तता र रोदक बांद बनाये गये, तैमिन लाड में घरों में जल संग्रहर सनचना को बनाना अवस्य कर दिया गया, प्रचीन भारत में उतकरिष्ट, जली, निर्मानों के साथ सर जल संग्रहर राचे भी बनाये जाते हैं, लोगों को वर्षा, पदत्तिक और मिर्दा के गुणों के बारे में गैरा ज्यान था, बांव जल, नदी, जल, बाढ़, जल, संग्रहर के अन्यक तरीके विक्सित कर लिए गये थे, पश्चिमी बारत बिसेश का राजिस्तान में पीने का जल एकातित करने के लिए छत वर्षा जल का संग्रहर का तरीका आम था, पश्चिम मंगाल में बार के मैदानों में लोग अपने खेतों के रशाई के लिए बार, जल, बाइकाया बनाते थे, खेतों में वर्षा जल संग्रहर के लिए गड़े बनाया जाते थे, तरीका राजिस्तान के जैसल मेर्जिले में खद्यान एवं अन्चेतरों में जो और इसके उधार है, जल यानि कि वर्षा जल प्राकतिक जल का सुधत्तम रूप समझा जाता है या माना जाता है, में अगाले की राजर ने सिलांग है, जो सिलांग में छत वर्षा जल संग्रहर पर चलत आए, यह रोचक इसली है क्योंकि चेरापंजी और मासिम राम गाउं जहां बिश्व का स सबसे अधिक वर्षा वाला गाउं है, सिलांग से पच्पन किलोमीटर की दूरी पर इस्तिते यहां सायद पीने के पानी की गंबित समस्या का सामना करता है, घरेलू जल संसादना आओ सकता है कि कुल मां की लगवग 15-15 पर सजल संसादन संग्रहर बिवस्ता से ही होता है, क रामीडों ने अपने घर में जल आवसकता की फूत के लिए चत वर्षा जल संग्रहर की ववस्ता की है, गाउं के लगवग 200 घरों में यह ववस्ता है, तता इसी इस गाउं में वर्षा जल संकत संपन गाउं की ख्वाइस अर्जित की है, वर्षा जल संग्रहर की जल की नीचे जाने से रोंकता है कैसे रोंकता है क्योंकि आप जल बरसा वाला यहने कि छत वाला पानी आप यूज करेंगे तो वो नीचे से जो आप पानी यूज करेंगे उसका इसतर कम यूँ होगा तो कम कि वहारे आपका जल इसतर ऊपर आजाएगा यह फ्लोराइड और सीड़ी या सीड़ी दार कुए ऐसी भून की सनचना है जो केवल बारत में पाई जाते है या बारत के स्विक्स छेत्र में काफी लोग पुरी रही है जिसका अपयोग जल संग्रेण एवं पीने योग पीने के जल की लगाता उपलवता के लिए जाना जाता है उधारन के कुए पर जाकर समापत होता है इनकी मंदिर नुमा सनचना एवं जल उपलवता की मैत को ध्यान रखते हुए इने जल मंदिर भी का जाता है टैंकों को इरिस भी कहते हैं इरिस भारत में जल प्रवंदन के लिए बनाए गए पराचींतम सनचनाओं में से एक है दच्छिन भ रर्मान से लिए भी किया जाता है विस्त ऌल दिवस जल दीवस willst को मना जाता है तता बाइस मार्च दो ऐजा सत्रा कूर सभी देशो ने व्हाजविक जल संसादन को फिर्सारिट करने है तो विस् 하고 जल दिवस मना है नसके लिए इस विसए का किसी को बिस खायनी थीम था किस थीव हैं नेट कि ब्राजील के रियो डी जेनरियो में वर्ष दो उन्नीस बानवे में पर्दावरान और विकास के लिए सम्मेलन द्वारा आयू जित कारकरम में 20 जल दिवस मनाने की प्राइल की गई थे विस विकास रिपोर्ट 2018 के नुसर आठ हों में 20 म के दावरान 19 माच 2018 को ब्राजीलियाई ब्राजील में सेहित राष्ट विस विकास नीत बारा संसुरी प्रारूब जारी किया गया था जल नीति की मुख के पिसे स्ताइं हैं कि जल प्राकतिक संसादन है जल करांत अभियान की सुरुवात तीन चेत्र राजिस्तान के जैपर उत्तर प्रदेश के जांसी और इमान जल प्रदेश के सिम्ला से की गई थी जल किरान अभियान की सुर्वात कां कां की गई थी तीन राज्य में की गई थी राजिस्तन के जैपिर में उत्तर विदेश के जासी में इमानचल विदेश के सिमला से की गई थी जो अपने भारत में मना जाता राष्टिये जल दिवस 14 अपरायल को मना जाता है कब मना जाता 14 केंद्रिये जल संसाधन नदी विकास इवं घंगा सनचन मंत्रालय ने जल संसाधन प्रबंधन के छेत्र में डाक्टर भीम्रांबिटकर के योगदान के लिए उल्ले करते हुए घुशना की गए कि उनके जन्म दिन पर 14 अपरहिल को जल दिवास के रूप में मनाया जाएगा वीडियो देखने के लिए धन्नाबाद के बाद चैनल के सब्सक्राइब जरू करते हैं जाना है तो धन्नाबाद